A very good morning to each and every one of you. I am Richa Sharma. आप देख रहे हैं parcham. It is seven in the morning. किस चीज़ का टाइम है? हमारे डेली सीए सेशन का टाइम है। तो चलिए शुरुआत करेंगे 17 January 2024 के news के साथ में। और ये आप कल मिस कर रहे थे तो ये डाल दिया है। पौष महीना चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, यानी चांद बढ़ता हुआ दिखेगा और आज है सप्तमी। इस तरह के कुछ दर्शन चांद के आज हो सकते हैं। ओके, कल मैंने आपको बताया था कि करंट अफेयर ईयर बुक हो गई है लॉन्च, लेकिन कल कुछ टेक्निकल ग्लिच आ गया था तो फर्स्ट हाफ के अंदर ये दिख ही नहीं रही थी कहीं पे भी। अब आप इजीली इसको एक्सेस कर सकते हो parcham ऐप से भी और parcham वेबसाइट यानी parcham classes डॉट इन से भी आप इसको ले सकते हो। जिन बच्चों को नहीं पता, ये 2024 एडिशन है जिसमें पूरे जनवरी से लेके दिसंबर 2023, 2023 के current affair up to date category wise आपको मिल जाएंगे। कोई भी COMPETITIVE एग्जाम दे रहे हो, वनडे हो, state pcs हो, यूपीएससी, सीडीएस एटसेट्रा हो, आप इस बुक पर रिलाई कर सकते हो। ई बुक है ये, ओके, यानी पीडीएफ फॉर्म में है, लेकिन एक्टिव लिंक्स हैं। जिस भी इंडेक्स में टॉपिक पे क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली उस पेज पे पहुंच जाओगे, तो पढ़ना बहुत कन्वीनियंट है। ओके, जिन बच्चों को लास्ट मिनट रिवीजन का कोई टूल चाहिए या पढ़ाई ही नहीं की है, एग्जाम बिल्कुल सिर पे हैं और बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ सकते, क्विक क्विक फटाफट news निकाल लें नज़र से, तो आप सीए रफ्तार की तरफ मूव कर जाइए। ये हेडलाइन का कंपाइलेशन है, आपको parcham ऐप पे मिल जाएंगी। छः छः महीने के हिसाब से ये दी हुई हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हेल्पलाइन को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अच्छा, जो बच्चे बोल रहे हैं मैम कुछ नहीं लेना, आप तो फ्री मटेरियल बताइए, <laughs> आप लोगों के लिए भी है। जो हम डेली सीए पढ़ते हैं ना, जैसे आज जो आप पढ़ रहे हो उसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा या फिर parcham classes के फ्री मटेरियल सेक्शन में भी मिल जाएगा। आप वहां से रोज़ के रोज़ ले सकते हो। इंग्लिश का हाथों हाथ अपलोड हो जाता है, हिंदी का साढ़े दस ग्यारह बजे तक हो जाता है, ठीक है। जिन बच्चों को वीकली या मंथली सीए मैगजीन चाहिए वो वेबसाइट पे जाएंगे, ठीक है। और जो बच्चे रेगुलरली वेब, अ, पीडीएफ से पढ़ते हैं ना, तो बेटर है बार बार पीडीएफ बाय मत करो, महंगा भी पड़ता है, कन्वीनियंट भी नहीं है। आप सब्सक्रिप्शंस पे मूव कर सकते हो, सीए सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, करंट अफेयर के सारे कंपाइलेशंस जो भी हम यूट्यूब पे पढ़ते हैं उनके पीडीएफ, और बाकी सब्जेक्ट्स भी चाहिए तो पीडीएफ बैंक ले सकते हो। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में बात यहाँ नहीं करूँगी, सेशन का टाइम वेस्ट होता है, वेस्ट तो नहीं होता, यूज़ होता है। नए बच्चे आते हैं ना, इसलिए बताना ज़रूरी होता है। तो आप इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हो, जीमेल लिख सकते हो, ऐप चैट कर सकते हो, ठीक है जी। चलिए शुरू करें आज का सेशन। हाँ, जाते जाते कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन किया था, उसका आंसर आप सभी ने कर दिया है, एक दो बच्चों को छोड़ करके सभी ने राइट आंसर किया है। क्वेश्चन क्या था? In which temple is the festival Makara Vilakku celebrated? Makara Vilakku जो त्यौहार है वो कौन से मंदिर के अंदर मकर संक्रांति के उपलक्ष्य पे सेलिब्रेट किया जाता है? The right answer is Sabarimala temple, जो कि केरला के अंदर है। ठीक है जी, चलिए अब हम आज की news की तरफ मूव करते हैं। सबसे पहली news क्या आ रही है? एक त्यौहार से रिलेटेड आ रही है। त्यौहार तो नहीं है, it is more like an open theatre, so उससे रिलेटेड ये news है। सेवेंटी सिक्स्थ धनु यात्रा फेस्टिवल, धनु जत्रा भी कहा जाता है इसको, धनु यात्रा, ठीक है, और धनु यात्रा भी कहा जाता है। सो ये सेवेंटी सिक्स्थ एडिशन या सेवेंटी सिक्सवां चरण है धनु यात्रा का। और कहाँ स्टार्ट हो रखा है ये? 11 दिन का बहुत लंबा त्योहार बोल दीजिए, ओपन थिएटर बोल दीजिए, सेलिब्रेशन बोल दीजिए, ये होता है ओडिशा के अंदर, राइट। सो वर्ल्ड फेमस है, 11 दिन का लंबा ये त्यौहार होता है, फेस्टिवल होता है ओडिशा के अंदर, जिसमें डांस ड्रामा ड्रामा प्रेजेंट होता है ओपन थिएटर फॉर्मेट के अंदर, और ये बारगढ़ में होता है, बारगढ़ शहर है, वहाँ पे इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। और इसके अंदर good victory of good over evil, यानी अच्छाई की बुराई के ऊपर जीत, जो कृष्ण और आ, उनके जो मामा थे कंस, उनका जो पूरा चरित्र है वो दिखाया जाता है, वो पूरा एपिसोड, वो पूरी लीला दिखाई जाती है। और ये 1947-48 से ही शुरू हो गया था, जब कंट्री इंडिपेंडेंट हुई ना तभी से इसकी भी शुरुआत हो गई थी। और आ, ये बेसिकली कंट्री के इंडिपेंडेंस को भी सेलिब्रेट उस समय से करता आ रहा है। So like I told you, Krishna लीला है जिसमें कंस आते हैं बीच में। देन इसको वर्ल्ड का लार्जेस्ट ओपन थिएटर फेस्टिवल भी कहा जाता है और इसके लिए Guinness book of world record के अंदर भी इसका कोई ना कोई रिकॉर्ड शामिल है। और इसे नवंबर 2014 में नेशनल फेस्टिवल का स्टेटस भी दिया गया है। तो समझ में आ गया, कभी पूछ लिया जाए वर्ल्ड का सबसे लंबा ओपन थिएट्रिकल फेस्टिवल कौन सा है, तो वो धनु यात्रा हो जाएगा। धनु यात्रा कहाँ मनाया जाता है? ओडिशा में मनाया जाता है। ओके, और ये कुछ ट्रिविया है ओडिशा से रिलेटेड। कैपिटल क्या है ओडिशा की? भुवनेश्वर है। सीएम कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। गवर्नर कौन है? रघुबर दास हैं। और ओडिशा का डे यानी कि formation day, foundation day first of April को मनाया जाता है। ठीक है जी, क्लियर है ये वाली news. अगली जो news है अगेन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहली बार कोई नेवल एक्सरसाइज इंडिया और थाईलैंड के बीच में हो रही है, हो चुकी है एक्चुअली। जो इंडियन नेवी है उसने ये इन्फॉर्मेशन अब हमारे सामने रखी है, लेकिन ये एक्सरसाइज दिसंबर में ही हो चुकी है। तो आपको हर जगह ये news अब देखने को मिलेगी, जबकि एक्सरसाइज कब हो गई? दिसंबर में हो चुकी है। मुझे मत कहिएगा मैम पुरानी news पढ़ा रही हूँ, हमारे सामने ही अब आई है। चलिए, so India and Thai navy, Thailand और इंडिया की नेवी की फर्स्ट, पहली मेडन बायलेटरल एक्सरसाइज, क्या नाम है एक्सरसाइज? अयुथया। अयुथया, अयोध्या जैसा साउंड हो रहा है ना, हाँ, क्योंकि इसका कनेक्शन है अयोध्या से। ये एक सिटी है थाईलैंड के अंदर, और जो डेवलप जब हुई थी, जब बनाई गई थी, जब इसका नाम रखा गया था, तो अयोध्या से इंस्पायर होकर, रामायण से ही इंस्पायर होकर के इसका नाम रखा गया था, इसलिए अयुथया नाम अयोध्या से मिलता जुलता है। तो अयोध्या से कनेक्टेड भी है और इंडिया और थाईलैंड नेवी के बीच में पहली naval exercise, bilateral exercise conduct हुई। तो चलिए news पढ़ लेते हैं। India Thailand first naval exercise Ayutthaya. तो पूछा कैसे जा सकता है अयुथया कौन से दो देशों के बीच में नेवल एक्सरसाइज है, या इंडिया और थाईलैंड के बीच में पहली नेवल एक्सरसाइज कौन सी हुई? अयुथया हुई। सो, इसको seven, twentieth to twenty third of December 2023 के बीच में कंडक्ट करवाया गया। हमारी तरफ से कौन सी इंडियन नेवी थी और थाईलैंड की नेवी को क्या कहा जाता है? रॉयल थाई नेवी कहा जाता है।
हमारी साइड से कौन सी शिप्स ने पार्टिसिपेट किया? तो इंडिजिनसली बनी हुई आईएनएस कुलिश और आईएनएलसीयू 56 ने पार्टिसिपेट किया। थाईलैंड की तरफ से किसने किया? सो HTMS Prachuap Khiri Khan. हम्म, अपनी वाली ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अब ऐसा नहीं है कि ये जो दो देशों की नेवीज थी ये साथ में आई हैं सिर्फ बायलेटरल एक्सरसाइज करने, एक कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल एक्सरसाइज है जो ये करते आ रहे थे और उसको कहते हैं इंडो थाई कॉर्पैट। कॉर्पैट का मतलब होता है कोऑर्डिनेटेड COR के लिए और PAT से पेट्रोल, पेट्रोल यानी गश्त लगाना, ठीक है। तो ये जो इंडो थाई कॉर्पैट है ये काफ़ी समय से हो रहा है, इसका थर्टी सिक्स एडिशन भी इस बायलेटरल एक्सरसाइज के साथ में ही दोनों देशों ने कंडक्ट कर लिया। अयुथया जो है वो पहली बार हो रही है जो मैरीटाइम एक्सरसाइज है, और ये जो कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल है ये काफ़ी समय से हो रहा था। अब अगर हम Indo Thai bilateral exercise Ayutthaya की बात करें तो इसका मतलब क्या होता है? द इनविंसिबल वन, जिसको डिफीट नहीं किया जा सकता, अनडिफीटेबल इसका मीनिंग होता है। और जो दो सिटीज़ हैं बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं हिस्टोरिकली, एक हमारी अयोध्या हो गई और एक थाईलैंड की अयोध्या हो गई, इनको सिंबलाइज करते हुए इसका नाम रखा गया है। ओके जी, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगली जो news आ रही है वो राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार से रिलेटेड आ रही है। तो गवर्नमेंट ने नॉमिनेशंस अनाउंस कर दिए कि जो भी राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार में नॉमिनेट करना चाहता है खुद को या किसी और को, वो अपने नॉमिनेशन शुरू कर दीजिए। फिर, अ, मई के अंदर अनाउंस किए जाएंगे विनर्स और फिर अगस्त के अंदर प्राइज सेरेमनी होगी, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं क्या है विज्ञान पुरस्कार, कितनी कैटेगरीज में दिया जाता है एटसेट्रा। सो गवर्नमेंट ने इनवाइट किए हैं नॉमिनेशंस राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के, कौन सी फील्ड्स के अंदर? In the field of science, technology and innovation. तो विज्ञान, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन वाली फील्ड के अंदर नॉमिनेशंस किए जा सकते हैं। जिन्होंने भी बहुत उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है, कुछ इनोवेट किया है, कुछ कंट्रीब्यूट किया है एक्सेप्शनल, उनके नॉमिनेशंस आएंगे। जो अवार्ड्स हैं कब अनाउंस होंगे? इलेवेंथ मई 2024 को। 11 मई क्या आता है इस दिन? नेशनल टेक्नोलॉजी डे आता है, है ना। तो इस दिन तो अवार्ड्स अनाउंस किए जाएंगे। दिए कब जाएंगे? सो अवार्ड्स दिए जाएंगे नेशनल स्पेस डे पे। कब आता है नेशनल स्पेस डे? हमारा चंद्रयान 3 जब लैंड हुआ था उस दिन के वजह से हम 23 अगस्त को, 23 अगस्त को नेशनल स्पेस डे ऑब्जर्व करते हैं। सो नेशनल टेक्नोलॉजी डे को अवार्ड अनाउंस होंगे, नेशनल स्पेस डे को अवार्ड्स दिए जाएंगे। दोनों दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे हम। फिर अब कितने टोटल नंबर ऑफ अवार्ड्स, यानी कितने इंडिविजुअल्स को अवार्ड दिए जा रहे हैं, कितने नंबर में ये अवार्ड्स दिए जा रहे हैं, 56 अवार्ड्स दिए जाएंगे। कितने डोमेन में, यानी केमिस्ट्री, फिजिक्स, टेक्नोलॉजी, इस तरह से कितने डोमेन्स में दिए जाएंगे? 13 डोमेन्स में। कितनी कैटेगरी? 4 कैटेगरी, ठीक है। तो 4 कैटेगरीज में, 13 डोमेन्स में और 56 अवार्ड्स इन टोटल दिए जाएंगे। अब वो 4 कैटेगरीज कौन सी है? पहली आ गई विज्ञान रत्न, लाइफ टाइम अचीवमेंट जिसने दिया होगा उसको विज्ञान रत्न मिलेगा। विज्ञान श्री, जिन्होंने कोई डिस्टिंग्विश्ड, अ, सर्विसेज या कंट्रीब्यूशन दिया होगा। विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड, ये पूरा नाम है, तो ये यंग रिसर्चर्स या साइंटिस्ट को दिया जाएगा। और है विज्ञान टीम, जो कि टीम्स को दिया जाएगा। तो ये 4 कैटेगरी में 13 डोमेन्स, यानी केमिस्ट्री में अलग, टेक्नोलॉजी में अलग, इस तरह से 13 डोमेन्स हैं और 56 अवार्ड्स टोटल दिए जाएंगे। अब जब ये अनाउंस हो जाएंगे तब हमें वापस पढ़ने पड़ेंगे, अभी इतना ही।
ओके, अच्छा, ये जो अवार्ड है इनको कोऑर्डिनेट कौन करेगा? C S I R, that is Council of Scientific and Industrial Research, जो कि Ministry of Science and Technology के अंडर में आता है। हो गई ये कहानी पूरी समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इंटरनेशनल अवार्ड्स देखते हैं। एक एमी अवार्ड्स। एमी अवार्ड्स क्या है? जो, अ, यूएसए और इंटरनेशनल टेलीविजन की दुनिया में सबसे ऑनरेबल अवार्ड्स माने जाते हैं वो एमी अवार्ड्स माने जाते हैं। ठीक है जी, तो एमी अवार्ड्स हमको देखने हैं। 2024 में जो दिए गए वो सेवेंटी फिफ्थ एडिशन एमी अवार्ड्स का रहा, जिनको एमीज भी कहते हैं। कहाँ हुई ये ceremony? So Peacock Theatre Los Angeles के अंदर ये सेरेमनी कंडक्ट की गई। अब बहुत सारे अवार्ड्स होते हैं ऐसे तो, पर सारे इंपॉर्टेंट नहीं होते, ठीक है। जो मोस्ट पॉपुलर होते हैं, जो आपको पढ़ने चाहिए, याद रखने चाहिए, वो मैंने यहाँ लिस्ट कर दिए हैं। सो, सबसे पहले देखिए, बेस्ट एमीज अवार्ड टेलीविजन की दुनिया के लिए दिए जाते हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो, अ, आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज, जो टीवी पे भी सीरियल वगैरह आते हैं, सीरीज आती हैं, उनमें से भी ड्रामा से रिलेटेड जो आउटस्टैंडिंग सीरीज रही उसके लिए सक्सेशन को अवार्ड मिला। Succession. Comedy series the Bear, Masha and the Bear बच्चों का एक कार्टून भी आता है, नहीं तो भालू अजीब अजीब सी कॉमेडी कर रहा है, कुछ इमेजिन कर लो, तो, अ, कॉमेडी के लिए द बेयर को मिला है। ओके, देन अच्छा सक्सेशन ड्रामा, जब भी कोई चीज़ सक्सेशन यानी पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ानी होती है, बड़े ड्रामे होते हैं ना, किसको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, तो थोड़े इस तरह के फनी हिंट्स डाल लिया करो, याद करना बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। लिमिटेड या एंथोलॉजी सीरीज के लिए बीफ को मिला है। Reality competition programme the Amazing Race, talk series जिसमें कोई बातचीत की जा रही होती है, the Daily Show with Trevor Noah. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कैटेगरीज हैं जिनमें एमी अवार्ड्स दिए गए। इसे ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है मेरे ओपिनियन में। चलिए अगला देखते हैं, PM Modi pays tributes to Tamil poet Thiruvalluvar. Thiruvalluvar ji जो कि एक तमिल पोएट सेंट कहे जाते हैं, फिलोसोफर रहे हैं, उनको पीएम मोदी जी ने अपने ट्रिब्यूट्स दिए ऑन सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी। तो अब कौन है तिरुवल्लुवर जी? पीएम मोदी ने अगर ट्रिब्यूट दिया है तो थोड़े इंपॉर्टेंट news के एंगल से भी हो गया और वैसे भी हमें पढ़ने हैं, तो देख लेते हैं, थोड़ी सी ब्रीफिंग देख लेते हैं। थिरुवल्लुवर जिनको हम वल्लुवर भी कहते हैं, वो तमिल कहाँ से रिलेटेड? तमिल से रिलेटेड, यानी तमिल भाषा से जुड़े हुए पोइट और सेंट रहे, फिलोसोफर भी रहे। और इनका जो थिरुकुरल है या जिसको कुरल कहते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना कबीर के दोहे, रहीम दास जी के दोहे, तो इसी तरह से, अ, वलुवल, अ, वल्लुवर जी के भी दोहे कपलेट्स रहे हैं। और इनके जो ये थिरुकुरल है इसमें काफ़ी सारे कपलेट्स या दोहे थे जिन्होंने संगम लिटरेचर में, जो तमिल साइड की लिटरेचर है ना, उसको संगम लिटरेचर कहते हैं, उसमें काफ़ी कॉन्ट्रीब्यूशन दिया। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल, काफ़ी लाइफ ओरिएंटेड, काफ़ी ज्ञान से भरे हुए कपलेट्स माने जाते हैं वल-, अ, वल्लुवर जी के या थिरुवल्लुवर जी के। और, अ, थिरुकुरल, ये जो मैंने आपको बताया जिसे कुरल भी कहते हैं, वो कलेक्शन ऑफ कपलेट्स है, यानी दोहों का एक समावेश बोल दीजिए या कलेक्शन है, जिसमें ethics, political, economic matters, love सबको लेकर के बहुत ज्ञान की बातें उसके अंदर दी गई हैं। थिरुवल्लुवर डे जो है वो पोंगल के सेलिब्रेशन के साथ में मनाया जाता है। हमने देखा था ना पोंगल सेलिब्रेशन तमिलनाडु के अंदर किया जाता है, वही उत्तरायण संक्रांति वाले समय पे ही, और उसी समय थिरुवल्लुवर डे भी मनाया जाता है। यूजली 15 या 16 जनवरी को आजकल पड़ता है। ये जो तिथियाँ होती है ना बहुत सालों के बाद चेंज हो जाती हैं, इसलिए आजकल मैं वर्ड यूज़ कर रही हूँ। ठीक है जी, अगला देखते हैं, एक अपॉइंटमेंट हुआ है इंपॉर्टेंट नेवी के कॉन्टेक्स्ट में। So vice admiral A N Pramod, क्या नाम है? Vice admiral A N Pramod appointed director general of naval operations. Naval operations के, किसके? नेवल ऑपरेशंस के यानी नौसेना संचालन के महानिदेशक या फिर director general of naval operations बने हैं। ऑपरेशंस में जो भी कोई इंसान होता है ना, उसको थोड़ा प्रमोद यानी थोड़ी खुशी खुशी से, प्यार से, मधुरता से बात करनी पड़ती है, ऐसा कुछ एसोसिएशन कर सकते हो। ऑपरेशंस वाले अगर अक्खड़ तरह से बात करेंगे तो काम नहीं चलेगा ना, right. So A N Pramod ji naval operations के vice admiral sorry director general के तौर पे अपॉइंट हुए हैं। अगला देखते हैं, first human vaccine trials for deadly Nipah virus. जो नीपा वायरस है जो कि डेडली है, मौत हो सकती है इस वायरस से, तो उसके वैक्सीन के लिए ह्यूमन ट्रायल्स चालू हो गए, इंसानों को अब ये वैक्सीन लगाई जा रही है। इससे जुड़ी हुई ये खबर है। तो जो वैक्सीन है उसका नाम देखते हैं, C H A D O X one Nipah B vaccine, ये वैक्सीन का नाम है। और इसमें जो है अब ह्यूमन ट्रायल्स चालू हो गए हैं, तो 18 से 55 साल के जो लोग हैं, 18 टू 55 इयर्स वाले जो लोग हैं, ऐसे 51 लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी। कौन सा ग्रुप है जो इस पूरे ह्यूमन ट्रायल को एडमिनिस्टर कर रहा है, यानी देख रहा है, अपनी निगरानी में ये काम करवा रहा है? ऑक्सफर्ड वैक्सीन ग्रुप। कौन सा? ऑक्सफर्ड वैक्सीन ग्रुप ये करवा रहा है। और नीपा वायरस की अगर हम बात करें तो ये यूजुअली पिग्स के अंदर, जब सबसे पहले नीपा वायरस का पता चला था तो पिग्स के अंदर इसका, इसको खोजा गया था मलेशिया और सिंगापुर वाले साइड में। और इसका ट्रांसमिशन किसके थ्रू होता है? फ्रूट बैट्स इसका वाहक मानी जाती है कि इंसान एक, एक और जानवर से दूसरे जानवर तक पहुंचाने में, और ह्यूमन भी अगर इस वायरस के टच में आ गए तो हम भी कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं डिजीज। तो Nipah virus is carried by fruit bats, और या तो अगर आप इन्फेक्टेड एनिमल के टच में आ जाओ या पर्सन टू पर्सन इन्फेक्टेड के टच में आ जाओ तो आपको ये हो जाएगा। इस वायरस को रिकॉग्नाइज किया है डब्ल्यू एच ओ ने एज अ प्रायोरिटी डिजीज, यानी इस पर आपको बहुत ध्यान देना है। और इसको पहली बार आ, कब देखा गया था? डोमेस्टिक पिग्स जो होते हैं, जो पालतू पाले जाते हैं ना सुअर, सो उनमें मलेशिया और सिंगापुर में 1998, 1999 में इसको सबसे पहले पाया गया था। और इसका जो नाम है नीपा वायरस, वो मलेशिया में एक गांव है उसके नाम के ऊपर नीपा वायरस नाम पड़ा है। ठीक है जी, नीपा वायरस समझ में आ गया और ह्यूमन ट्रायल्स हो गए हैं चालू। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। New campus of National Academy of Customs Indirect Taxes and Narcotics यानी नैसिन इन आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश के अंदर नैसन का एक नया कैंपस इनॉग्रेट किया गया है। सो, हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं वो आंध्र प्रदेश और केरला के दौरे पे थे और इसी दौरान उन्होंने आंध्र प्रदेश के अंदर नैसन का यानी कि National Academy of Customs Indirect Taxes and Narcotics का एक कैंपस जो है वो इनॉग्रेट किया। क्या काम करता है ये नासिन? ये जो हमारे जितने भी सिविल सर्वेंट्स होते हैं ना, जो इस एरिया से डील करते हुए होते हैं, कस्टम्स से जुड़े हुए होते हैं, रेवेन्यू सर्विसेज से जुड़े हुए होते हैं, उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करने का काम करता है। तो एक ट्रेनिंग सेंटर है, राइट, और बहुत इंपॉर्टेंस रखता है और इसका एक नया कैंपस अब खोल दिया गया है। सो, ये जो नया कैंपस है ये आंध्रा के अंदर खोला गया है। ये ट्रेनिंग देगा इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज आईआरएस और साथ ही साथ सेंट्रल एलाइड सर्विसेज जो होती हैं, स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज जो होते हैं, उन सबको ट्रेनिंग देगा। कुछ इंटरनेशनल बॉडीज़ भी हैं जिनके साथ नेसन का टाई अप होता है, उनको भी ये ट्रेनिंग्स वगैरह प्रोवाइड करता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है ये। इसके हेडक्वार्टर कहाँ है नैसन के? फरीदाबाद हरियाणा के अंदर इसके हेडक्वार्टर्ड हैं। और किसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंदर आते हैं, यानी कौन मैनेज करता है नेसन को? तो Central Board of Indirect Taxes and Customs CBIC जो है, जो उसी का Department of Revenue Ministry of Finance के अंडर में जो आता है वो इसको मैनेज करता है। सीबीआईसी के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में ये नैसन आता है। नैसन एक एपेक्स इंस्टीट्यूशन है, यानी शीर्ष का एक संस्थान है। कैपेसिटी बिल्डिंग करता है इनडायरेक्ट टैक्सेशन, जो भी हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो हैं, हायर ऑफिशियल्स हैं पोजीशन के, जो इनडायरेक्ट टैक्सेशन से जुड़े हुए हैं उनकी ट्रेनिंग यहाँ होती है। नारकोटिक्स कंट्रोल से जो जुड़े हुए हैं उनकी ट्रेनिंग यहाँ होती है एडमिनिस्ट्रेटर्स की। ठीक है जी, चलिए समझ में आ गई कहानी, आगे बढ़ते हैं। अब भाई नीति आयोग ने एक रिपोर्ट पेश की, ठीक है, और उस रिपोर्ट को, रिपोर्ट बोलिए, इंडेक्स बोलिए, वैसे रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट से ये सामने आया कि भारत के अंदर 24.82 करोड़ इंडियंस जो हैं, जो हिंदुस्तानी हैं, वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से पिछले 9 सालों में बाहर आए हैं। तो नीति आयोग की ये रिपोर्ट कहती है कि पिछले 9 सालों के अंदर भारत में जो अलग-अलग आयामों की मल्टी डायमेंशनल गरीबी है उसमें कमी आई है। इतने करीब 20, ऑलमोस्ट 25 करोड़ लोग इस गरीबी से बाहर आए हैं। ये रिपोर्ट का क्रक्स है। ठीक है, अब कौन से स्टेट हैं जिनमें गरीबी सबसे कम हुई है, कौन से स्टेट है जो सबसे ज़्यादा गरीब है, ये सारी चीज़ें अब हमको देखनी है। तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से रिलेटेड रिपोर्ट आई है नीति आयोग की। आप इसको मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स भी कह सकते हो, प्रेजेंटेड बाय नीति आयोग। सो, ये जो रिपोर्ट थी ये बेसिकली एक पेपर था, जो अलग-अलग डिस्कशन पेपर्स वगैरह होते हैं ना, तो उस पेपर की रिपोर्ट सामने आई है। उसका टाइटल था multi dimensional poverty in India since 2005-2006। ठीक है, तो 2005-6 से आज तक ये डिस्कशन था जिसके अंदर जो हम डिस्कस कर रहे हैं मेन बात वो 13-14, जब अभी वाली सरकार पहली बार पोजीशन में आई थी ना 2013-14 में, तब से लेके अभी तक कितना चेंज आया है वो आंकड़े सामने रखे गए हैं। जबकि जो पेपर था उसका टाइटल ये था, लेकिन इसमें से हमने ये वाला डेटा निकाला है, वही हम डिस्कस कर रहे हैं।
So it shows overall reduction in multi dimensional poverty in India. कितना रिडक्शन आया है? सो, 2013-14 में 29.17% पॉवर्टी थी, यानी इतनी प्रतिशत गरीबी देश में थी, जो कि घट के 2022-23 में 11.28% रह गई है। ठीक, और मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी क्या होती है? अलग अलग आयाम में, हेल्थ में, फूड में, एजुकेशन में, जब आप देखते हो कि सुधार आया तो आप बोलते हो कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से बाहर आया गया। So multi dimensional poverty is measured by improvement in health, education and standard of living that are represented by 12 SDG aligned indicator. 17 sustainable development goals है ना, है ना, इसको हमने पढ़ा भी था, आपको स्टैटिक या करंट जी के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी ये वीडियो। तो उसमें से 12 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हेल्थ से, एजुकेशन से जुड़े हुए हैं और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, आप आपका लिविंग का जीने का स्तर कितना है उससे जुड़े हुए हैं, उनके बेसिस पे मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को आंका जाता है। अगर ये सारे स्तर नीचे हैं तो आप पॉवर्टी में हो यानी गरीबी में हो, और ठीक है तो आप गरीबी से बाहर हो। तो इन 12 सस्टेनेबल डेवलपमेंट पैरामीटर्स के बेसिस पे कहा जा रहा है कि भाई इतने करोड़ लोग गरीबी की रेखा से बाहर हैं। आई इतनी बात समझ में आ गई? चलिए आगे देखते हैं। अब कौन से स्टेट्स हैं जिन्होंने लार्जेस्ट डिक्लाइन देखा है, यानी जहां गरीबी सबसे ज़्यादा कम हुई है? तो उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में गरीबी डिक्लाइन पे आई है। लेकिन फिर भी अगर आप अभी भी देखो कि सबसे ज़्यादा गरीब स्टेट्स कौन से हैं तो उनमें अभी भी आपको बिहार का नाम मिलेगा, यूपी का नाम मिलेगा, एमपी का नाम मिलेगा और साथ में झारखंड और मेघालय भी मिलेंगे। तो हालांकि अभी भी टॉप 5 पुअर स्टेट्स में हैं, लेकिन फिर भी यहाँ गरीबी में सबसे ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है ओवर द 9 ईयर्स। ठीक है, रिपोर्ट ये बोलती है कि नेशनल मल्टी पॉवर्टी इंडेक्स जो है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 जो हुआ था उसके डेटा के ऊपर आधारित है। नीति आयोग कैसे बता रहा है कि इतनी कमी आई है? क्योंकि नेशनल हेल्थ फैमिली सर्वे फोर्थ जब हुआ जो 2015 और जो फिफ्थ सर्वे हुआ 2019-21 का, उसके आंकड़ों को कंपेयर किया गया। बाकी तो नीति आयोग कैसे पता लगाएगा? So national family health survey 4 और 5 के रिपोर्ट्स को कंपेयर करके ये डिसीजन आगे सुनाया गया है। अब गवर्नमेंट ये बोलती है कि भाई हमारा गोल क्या है? हमारा गोल है कि जो गरीबी है ये बिलो 1% पहुंच जानी चाहिए। नीति आयोग के सीईओ जो हैं बीवीआर सुब्रमण्यम जी, उन्होंने ये कहा है। Got it? तो ये थी पूरी नीति आयोग की report on multi dimensional poverty. इसी का पूरा क्रक्स आपको यहाँ इस पिक्चर में भी देखने को मिल जाएगा। जो जो हमने बात की है वो सब यहाँ पे दिखाई गई है ताकि आपकी थोड़ी पिक्टोग्राफिक मेमोरी भी बन जाएगी। ओके, अगली जो news है वो एनुअल क्रिस्टल अवार्ड से रिलेटेड है। एनुअल क्रिस्टल अवार्ड अगर आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है। हाँ, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही प्रोवाइड करता है या देता है एनुअल क्रिस्टल अवार्ड्स। हर साल दिए जाते हैं ऐसे लोगों को जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड में ऐसा कुछ काम किया है जिससे वर्ल्ड पीस या दुनिया में कुछ बेहतर हुआ हो, उन्होंने कुछ बेटर कंट्रीब्यूट किया हो वाइल डूइंग देयर वर्क, उनको ये अवार्ड दिए जाते हैं। और दावोस 2024 में जो एनुअल मीटिंग चल रही है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, हमने पढ़ा था लास्ट वीडियो के अंदर, सेशन के अंदर, तो उसी दौरान ये अवार्ड्स दिए गए।
So world economic forum ये अवार्ड देता है ऐसे आर्टिस्ट या कल्चरल फिगर्स को जो कहीं ना कहीं कल्चर से जुड़े हुए हैं। वो एक्टिंग हो सकती है, सिंगिंग हो सकती है, ड्रामा हो सकता है, कुछ लिटरेचर हो सकता है, एनीथिंग रिलेटेड टू कल्चर, जिनके आर्ट से दुनिया इंप्रूव हो रही है। ओके, और इस बार ये तीन आर्टिस्ट को दिए गए। आर्किटेक्ट डेविडो फ्रांसिस, आर्किटेक्ट हैं ये, तो इनके भी आर्ट से रिलेटेड ही काम हो गया। Carey and actor Michelle Yeoh, actor Michelle Yeoh अगर आपको ध्यान होगा तो पहली Asian, first women of Asian descent थी जिन्होंने एकेडमी अवार्ड यानी कि ऑस्कर्स जीते थे फॉर बेस्ट एक्ट्रेस, पहली Asian female, right. And everything everywhere all at once ऐसी करके कुछ मूवी है, मुझे एग्जैक्ट नाम ध्यान नहीं, पर उसके लिए इन्होंने जीता था। If you remember the name please write down in the comment section, revision हो जाएगा सबका। एंड uh, तीसरा अवार्ड गया गिटारिस्ट नील रॉजर्स को। सो इन तीन लोगों को इस बार ये अवार्ड दिए गए हैं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट news आ रही है हरियाणा से। हरियाणा के अंदर second Panchkula book fair organise किया गया। छोटी सी news है, तो पंचकुला के अंदर सेकंड बुक फेयर ऑर्गेनाइज किया गया। थीम क्या रही इस बुक फेयर की? Haryana illuminates with light of knowledge, knowledge flows through electricity. तो नॉलेज और इलेक्ट्रिसिटी के इर्द गिर्द इनकी थीम रही। क्यों? क्योंकि जो पावर सेक्टर से जुड़ी हुई जो कंपनीज थी ना, उन्होंने ही बेसिकली इसको ऑर्गेनाइज करवाया था इस बार। और प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया। हरियाणा की कुछ देख लेते हैं ट्रिविया। तो मनोहर लाल खट्टर सीएम हैं, गवर्नर कौन है? बंडारू, बंडारू दत्तात्रेय जी हैं। फॉर्मेशन इसका फर्स्ट नवंबर 1966 को हुआ था, पंजाब से विभाजित किया गया था, अलग निकाला गया था। अगली खबर आ रही है सीआईआई यानी confederation of Indian industries national conclave on road safety, Indian roads at the rate twenty twenty three, twenty thirty, raising the bar of safety. तो एक नेशनल कॉन्क्लेव ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है, यानी राष्ट्रीय सम्मेलन। और उसकी, उसका टाइटल या उसकी थीम क्या रही? उसकी थीम रही road safety, Indian roads at 2030, यानी 2030 तक रोड्स वगैरह कैसी होनी चाहिए, और raising the bar of safety, safety का बार कैसे बढ़ाएं, सेफ्टी को कैसे इंप्रूव करें, पूरी थीम थी। तो इसमें जो हमारे union minister of road transport and highways हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने भी अपना एड्रेस दिया, वक्तव्य दिया, और उन्होंने जो जो बातें बोली हैं वो कुछ हमको देखनी है, क्योंकि वहाँ से कुछ कुछ रिपोर्ट या डेटा के पॉइंट्स निकल के सामने आए हैं, ठीक है जी। सो उन्होंने बोला कि टॉप मोस्ट प्रायोरिटी जो गवर्नमेंट की अभी है उनमें एक ये भी है कि हमें एक्सीडेंटल डेथ 2030 तक 50% कम करनी है। हाँ, अभी बहुत एक्सीडेंटल डेथ्स हो रही हैं, उसको 50% तक रिड्यूस करना है, और हम 4 ईज ऑफ रोड सेफ्टी पे ध्यान देंगे। कौन से हैं 4 E's of road safety? Engineering, यानी जो रोड्स वोड्स आप बना रहे हो बढ़िया सी बनाइए। एनफोर्समेंट, जो रूल्स नियम कायदे हैं उनको एनफोर्स कीजिए, एजुकेट कीजिए लोगों को, और इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज होनी चाहिए हाईवेज वगैरह पे, ताकि कोई भी इंजरी के बाद वहीं दम ना तोड़े। ये 4 ईज हैं। लेटेस्ट रिपोर्ट रोड एक्सीडेंट 2022 की भी उन्होंने मेंशन की, जिसके हिसाब से एवरी आवर 53 रोड एक्सीडेंट होते हैं भारत में। हर घंटे 53 रोड एक्सीडेंट हो रहे हैं, और उनमें हर घंटे 19 लोग यानी 19 people are losing their lives.
So again a message, wear your helmets, wear your seat belts, drive safely. एक दो मिनट लेट होने से कुछ नहीं होगा, जीवन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पीछे मम्मा पापा भी होते हैं, ठीक है। चलिए, एंड, uh, रोड एक्सीडेंट में इंक्रीज हुआ है 12% का, रोड एक्सीडेंट डेथ में भी ओवर द टाइम इंक्रीज हुआ है 10% का, और 60% जो डेथ होती है ना वो यंग एज ग्रुप में होती है, 18 टू 35। सो ये सारा क्रक्स निकल के आया इस कॉन्क्लेव का। आगे चलते हैं। इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2023 ऑर्गेनाइज किया गया, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी ने ये ऑर्गेनाइज किया और ये चल रहा है एक्चुअली, आज से ही शुरू हुआ है, जनवरी 17 से 20 तक ये चलेगा। सो, अब इस तरह के जो होते हैं ना, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल हो गया है, कोई कॉन्फ्रेंसेस हो गई, समिट्स हो गई, उनकी थीम इंपॉर्टेंट होती है, कहाँ हुए, थीम क्या थी, आ, किस क्यों हुआ, एटसेट्रा, है ना। सो, इसकी थीम रही science and technology public outreach in Amritkaal. Amritkaal कौन सा समय है भाई, कौन से ईयर्स को अमृतकाल कहा जाता है पता है? लिखो, चलो लिखो। सो, थीम क्या रही इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल की? अमृतकाल को आप हिंट ले सकते हो कीवर्ड के तौर पे, तो science technology public outreach in Amritkaal. Host regional centre of biotechnology Faridabad Haryana, इन्होंने होस्ट किया। और ये, अ, बहुत मतलब इंडिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट साइंस फेस्टिवल है आई I S F. कब से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? 2015 से इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इस बार इसमें 22 कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं, India international, so other countries also participate, right. चलिए थोड़ी सी news और बची, उसके बाद हम रिवीजन क्वेश्चंस की तरफ मूव करेंगे, तो देखोगे आप कि सब कुछ दिमाग में टिक रहा है नहीं टिक रहा है, रिवीजन क्वेश्चंस का आंसर कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। चलिए अगली news है, इंडियन प्रेसिडेंट जो है हमारी, अ, उन्होंने लॉन्च किया फिफ्थ मेघालय गेम्स, कहाँ पे? तूरा मेघालय के अंदर। बस फिफ्थ मेघालय गेम्स तूरा मेघालय में द्रौपदी मुर्मू जी ने इनॉग्रेट किए। अगली खबर फीफा फुटबॉल अवार्ड्स से रिलेटेड है। फीफा फुटबॉल अवार्ड्स 2023 दिए गए, जिसमें best men's player award Lionel Messi को गया है, जो कि अर्जेंटीना के पॉपुलर फुटबॉलर हैं। Lionel Messi best men's player. FIFA best women's player award किसको गया है? आइटाना बोनमाटी को गया है। कौन सी टीम या कौन सी कंट्री से जुड़ी हुई हैं? I would want this answer from you people. Aitana Bonmati कौन सी टीम के लिए खेलती हैं और ये best women FIFA football player, अ, चुनी गई हैं। मैनचेस्टर सिटी के जो मैनेजर हैं पेप ग्वार्डियोला, पेप ग्वार्डियोला वो बेस्ट मेंस, अ, कोच के तौर पे उनको खिताब मिला। और इंग्लैंड की जो कोच हैं सरीना वीगमैन, उनको विमेंस बेस्ट कोच का प्राइज दिया गया। और ये प्राइजेस हम कब की बात, किसकी बात करें? फीफा फुटबॉल अवार्ड्स 2023। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ेंगे। ICC player of the month December 2023 के अनाउंस किए गए। So ICC player of the month December के लिए, अ, ऑस्ट्रेलिया के पैट क्यूमिन्स और इंडिया की दीप्ति शर्मा को घोषित किया गया।
ये हर महीने आते हैं, ठीक है। सो जो ऐसे एग्जाम्स है ना जो जल्दी जल्दी फ्रीक्वेंसी पे होते हैं वहाँ प्लेयर ऑफ द मंथ पूछे जाने के चांसेस होते हैं, बाकी बहुत लॉन्गर, अ, रन वाले एग्जामिनेशंस में मंथ वाले प्लेयर्स नहीं पूछे जाते हैं, तो छोड़ सकते हैं। बैंकिंग शॉर्ट news देख लेते हैं, पर्टिकुलरली बैंकिंग वाले बच्चों के काम की है कि येस बैंक ने लॉन्च किया है स्मार्टफिन, जो कि end to end digital supply chain, uh, platform है और it is powered by Veefin solution. तो जो भी एमएसएमईज वगैरह हैं उनका, उनके हर एक स्टेप पे डिजिटल सोल्यूशंस प्रोवाइड कर पाएगा येस बैंक। देन इकोनॉमी से रिलेटेड कुछ news देखते हैं कि गवर्नमेंट अब से 50% एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाएगी मोलासिस पे। मोलासिस क्या होता है? शुगर केन का जूस निकाल करके उसको गर्म करके शक्कर क्रिस्टल्स हटा लेते हैं ना, उसके बाद जो बच जाता है उसको मोलासिस कहा जाता है। तो इसके एक्सपोर्ट, अ, ड्यूटी को 50% गवर्नमेंट अब रखेगी। आरईसी लिमिटेड जो कि एक महारत्ना कंपनी है, उसने इशू किए हैं इनॉग्रल यानी पहली बार yen denominated green bonds. So yen green bonds, yen denominated green bonds पहली बार इशू किए गए हैं और 61.1 बिलियन जापानीज येन के फर्स्ट येन ग्रीन बॉन्ड्स हैं जो कि किसी इंडियन पीएसयू ने रिलीज किए हैं, इशू किए हैं, and largest yen denominated issuance है इंडिया का। इतने बड़े, अ, येन यानी अमाउंट का अभी तक ग्रीन बॉन्ड्स या बॉन्ड्स इशू नहीं किए गए थे। ठीक है जी, तो ये हो गई हमारी सारी news खत्म। Now is the time for our revision session questions. तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। Who has recently been appointed as the Director General of Naval Operations? Naval Operations के यानी नौसेना संचालन के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बताओ। जो ऑपरेशंस संभालता है उसको कैसा होना चाहिए? प्रमोद से भरा हुआ है ना, तो Vice Admiral A N Pramod is the right answer. Next question, which television series won the Emmy for comedy series in 2024? ठीक है, कॉमेडी सीरीज के लिए एमीज किसको मिला है? कॉमेडी कौन कर रहा था? कुछ तो याद कराया था मैंने, द बेयर, द बेयर। बाकी नाम तो हमने पढ़े ही नहीं है एमीज में, इफ यू, uh, ऑब्जर्व। ठीक है, चलो। Who won the best men's player award for FIFA Football Awards 2023? FIFA Football Awards जो दिए गए हैं उसमें बेस्ट मेंस प्लेयर किसको दिया गया? अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को। A is the right answer. Next question, what is the theme of India International Science Festival? India International Science Festival 2023 जो हुआ, हो रहा है, उसकी थीम क्या है? मैंने कुछ कीवर्ड आपको पकड़ने के लिए कहा था, एंड दैट वाज, देखो अमृत काल मैंने कहा था, right? So science and technology public outreach in Amrit Kaal. D is the right answer. Who is leading the human trials of Nipah B vaccine? जो अभी नीपा बी वैक्सीन है उसके ह्यूमन ट्रायल्स चल रहे हैं, उनको ओवरलुक कौन कर रहा है, एडमिनिस्टर कौन कर रहा है, किसकी देखरेख में हो रहा है, कौन सी बॉडी है? Oxford Vaccine Group. C is the right answer. Next, exercise Ayutthaya is the maiden naval exercise between India and which country? Exercise Ayutthaya जो है वो इंडिया और कौन से देश के बीच में हो रही है, बताइए? Thailand, exactly, C is the right answer. So ये तो हो गए आज से रिलेटेड क्वेश्चन, कुछ प्रीवियस डे की प्रैक्टिस कर लेते हैं। बताइए, 76 Army Day parade was held in which city?
आर्मी डे परेड जो अभी हाल ही वाली हुई है वो कौन से शहर के अंदर हुई है? दिल्ली से बाहर निकले हुए आर्मी डे परेड्स को दो साल हो गए ना, दूसरा साल था, तो कहाँ हुई? लखनऊ के अंदर हुई है। ओके, नेक्स्ट देखिएगा, Who authored the book Gandhi a life in three campaigns? Gandhi a life in three campaigns, ये बुक किसने लिखी थी? हाँ, आप तो बहुत अच्छा हिंट दे रखा है मैंने, अजीम शान शहनशाह याद रहेंगे, M J Akbar ji. Okay, Lambert fissure which was in news recently is a what? Lambert fissure जो कि हाल ही में news में था वो क्या है भाई? वोल्केनो है, आइसबर्ग है, ग्लेशियर है, साइक्लोन है, क्या है वो? Yes, it is the glacier and it is world's largest glacier also, which is floating on a very high speed. Which is India's first die sky, dark sky park? Reserve नहीं, पार्क, डार्क स्काई पार्क भारत का पहला कौन सा बना है? And the answer is Pench tiger reserve, और वो भी महाराष्ट्र वाले हिस्से का। कहाँ का? महाराष्ट्र का। पेंच टाइगर मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र दोनों में फैला हुआ है। महाराष्ट्र वाले हिस्से के अंदर इंडिया का पहला डार्क स्काई पार्क बना है। और ये है आपका Question of the Day. जाते जाते जो मैं दे रही हूँ, जल्दी से कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिखिए। एंड जब तक हम वापस मिलते हैं तब तक take very good care of yourself. अगर आपने अभी तक, अ, S S C G A course checkout नहीं किया है तो parcham ऐप पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। चलो, take care, have a very nice day, see ya, bye.